हेलो फ्रेंड्स, मैं Sushma Kuhad, welcome to my channel. Friends, आज मैं स्पेशल जेंट्स के लिए एक बहुत ही प्यारी सी बिल्कुल रेडीमेड लुक में कैप बनाकर लाई हूँ। आज मैं आपको ये कैप बनाना सिखाऊँगी कि ये कैसे बनाई गई है। फ्रेंड्स, ये कैप देखने में जितनी सुंदर है उतनी ही बनाने में बहुत आसान है। इसे आगे मैंने बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप सिखाया हुआ है। अगर आप इस कैप को बनाना चाहती हैं तो वीडियो को एंड तक देखिए। इस कैप को बनाने में सिर्फ 95 ग्राम ऊन लगी है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस कैप को बनाने के लिए मैंने ये ओसवाल कंपनी की तीन प्लाई वाली ऊन ली है। इसमें मैंने नौ नंबर की सिलाई यूज की है। ये ओसवाल कंपनी की शेड नंबर सत्रह है। अगर आप भी इसी तरह से तीन प्लाई वाली ऊन से ये कैप बनाना चाहती हैं तो इसमें नौ नंबर की सिलाई ले लीजिएगा। और ये देखिए, इस कैप को बनाने के लिए यहाँ पर इसमें मैंने तीन प्लाई वाली ऊन से 103 फंदे डाले हुए हैं। अगर आप भी इसी तरह से तीन प्लाई वाली ऊन से कैप बनाना चाहती हैं तो आप इसमें 103 फंदे डाल लीजिए। फंदे मैंने डिजाइनर डाले हुए हैं, हो सके तो आप भी इसमें डिजाइनर फंदे ही डाल लीजिएगा। और अगर आप नॉर्मल वाली ऊन से ये कैप बनाना चाहती हैं जिसमें ये तीन तार अलग नहीं होते हैं, इस तरह से ट्विस्ट की हुई होती है, उसमें आप 10 नंबर की सिलाई ले लीजिए और इस कैप को बनाने के लिए आप उसमें 111 फंदे डाल लीजिए। फंदे डालने के बाद एक सिलाई सीधी साइड से और एक सिलाई उल्टी साइड से आप इसमें उल्टी बनाइए। उसके बाद एक उल्टा, एक सीधा, एक उल्टा, एक सीधे का इसमें आप बॉर्डर बनाइए। बॉर्डर हमारा दोनों तरफ से एक जैसा होता है, क्योंकि जो फंदा यहाँ पर उल्टा है वो इधर से सीधा हो जाएगा, जो इधर सीधा है वो इधर उल्टा हो जाएगा। इस तरह से एक उल्टा और एक सीधा करते हुए आप इस बॉर्डर को साढ़े तीन इंच तक बना लीजिए। मैंने ये साढ़े तीन इंच से दो पॉइंट ऊपर बनाया है, ये देखिएगा इस तरह से ये साढ़े तीन इंच से दो पॉइंट ऊपर तक बना हुआ है, यहाँ तक हमारा साढ़े तीन होता है। तो आप भी इतना ही इसमें बॉर्डर बना के तैयार कर लीजिए। अब देखिए ये बॉर्डर भी हमारा दोनों तरफ से बिल्कुल एक जैसा है। इसके ऊपर जो हम डिजाइन बनाएंगे वो भी दोनों साइड से हमारा एक जैसा ही बनेगा। उसमें भी हम एक उल्टे और एक सीधे का बनाएंगे डिजाइन, लेकिन थोड़ा सा उसमें अंतर हो जाएगा। अब यहाँ ध्यान दीजिए, ये हमारा बॉर्डर की जो किनारी है ये सीधी साइड है और ये बॉर्डर की उल्टी साइड है। जब हम इस कैप में डिजाइन बनाएंगे तो ये वाला कैप का उल्टा हिस्सा बनेगा और ये वाला सीधा हिस्सा बनेगा। तो इससे ऊपर की जो कैप है वो हमारी यहाँ से सीधी बनेगी, क्योंकि जब ये कैप हमारी कंप्लीट हो जाएगी तो ये बॉर्डर हमें ऊपर की तरफ ऐसे फोल्ड करना है, तो ये किनारे फिर इसकी सीधी तरफ पर आ जाएगी।
तो जो हम इसमें डिज़ाइन बना रहे हैं, उसमें भी हमें दो के मल्टीपल प्लस एक फंदा करना होता है और इस बॉर्डर के लिए भी हमें ऐसे ही करना होता। तो ये देखिएगा 103 फंदे हैं और यहाँ से कैप की हमारी ये सीधी साइड बन रही है। तो यहाँ से अब हम डिज़ाइन को बनाना शुरू करेंगे। तो देखिए, एक फंदा हम ये इस तरह से उल्टा बनाएँगे क्योंकि ये हमारी यहाँ से इस कैप की सीधी साइड है। धागे को पीछे करेंगे और देखिए इस फंदे को हम ऐसे सिलाई डालकर नहीं बनाएँगे। जो सिलाई के ऊपर हमारा फंदा इसे छोड़ देंगे, इसके नीचे वाले होल में सिलाई डालेंगे और इसको हम ऐसे सीधा बुन देंगे। बस यही दो फंदे हमें बार बार रिपीट करने हैं। एक फंदा हम यहाँ उल्टा बनाएँगे, धागे को पीछे कर देंगे, ये जो फंदा है सिलाई के ऊपर वाले को छोड़ देंगे, इसके नीचे वाले होल में सिलाई डालेंगे और इसको हम ऐसे सीधा बुन देंगे। फिर धागे को अपनी तरफ़ करेंगे, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, इस फंदे को सीधा बुनेंगे, लेकिन सिलाई के ऊपर वाले फंदे को छोड़ देंगे, इसके नीचे वाले होल में सिलाई डालेंगे और इसको सीधा बुन देंगे। बस यही दो दो फंदे हमें बार बार रिपीट करते हुए इस सिलाई को कंप्लीट कर देना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इसमें लास्ट का फंदा हमारा इस तरह से उल्टा आ जाएगा। अब हमें देखिए सीधी साइड से तो इस तरीके से बनाना है और उल्टी साइड से जैसे हमने नीचे का बॉर्डर बनाया सेम वैसे ही बनाएँगे। तो ये पहला फंदा तो हमारा एस स्टिच है, इसे उतारिए या उल्टा बनाइए। अब देखिए ये वाला फंदा हमने सीधी साइड पर सीधा बुना है तो इसको भी हम यहाँ उल्टा बुन देंगे। अब धागे को पीछे करेंगे, एक फंदा ये सीधा, इसे हम नॉर्मल बनाएँगे, फिर धागा अपनी तरफ़ करेंगे, एक उल्टा, फिर धागा पीछे, एक सीधा। इसे हम बिल्कुल नॉर्मल जैसे नीचे से बॉर्डर बनाया उल्टी साइड से ऐसे ही बनाएँगे। तो ये हमारा पूरी सिलाई में ऐसे ही जाएगा, एक उल्टा और एक सीधा। ऐसे करते हुए मैं इसकी उल्टी साइड की दूसरी सिलाई को बुन लेती हूँ। दो सिलाइयों का ही ये डिजाइन है, बस आगे हमें इन्हीं दो सिलाइयों को रिपीट करना होगा। तो ये देखिए पूरी सिलाई को हमने एक उल्टा और एक सीधा करते हुए बना लिया है। अब हमें इन्हीं दोनों सिलाइयों को बार बार रिपीट करना है। तो बहुत ही सुंदर सा हमारा ये डिजाइन बनता हुआ चला जाएगा और बहुत ही मोटी हमारी कैप बनेगी। एक बार फिर से आपको मैं रिपीट करके दिखा रही हूँ। पहला फंदा इसका एस स्टिच है, इसे उतारिए या आप उल्टा बनाइए। अब धागे को हम ऐसे पीछे करेंगे। ये जो हमारा सीधा फंदा है इसको हमें बनाना तो सीधा ही है, लेकिन जो सिलाई के ऊपर फंदा उसे छोड़ देंगे।
उसके नीचे वाले होल में ऐसे सिलाई डालेंगे, इसको हम सीधा बुनेंगे और सिलाई से उतार देंगे। फिर धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, फिर से धागा पीछे, इस फंदे को हम सीधा बनाएंगे लेकिन जो सिलाई के ऊपर फंदा उसे छोड़ देंगे, उसके नीचे वाले होल में सिलाई डालेंगे और इसको हम ऐसे सीधा बुनेंगे। फिर धागा अपनी तरफ, एक उल्टा। इसी तरह से हमने इसे कंप्लीट करना है। धागा पीछे, इसे हम सीधा बनाएंगे लेकिन सिलाई के ऊपर वाले फंदे को छोड़ के नीचे वाले होल में सिलाई डालेंगे और इसे हम सीधा बनाएंगे। फिर धागा अपनी तरफ, एक उल्टा, फिर धागा पीछे, ऊपर वाले फंदे को छोड़ देंगे, नीचे वाले होल में सिलाई डालकर इसको सीधा बुनेंगे। ऐसे करते हुए पूरी सिलाई को कंप्लीट कर देंगे। तो ये देखिए पूरी सिलाई को मैंने बना लिया है। अब उल्टी साइड से हम बिल्कुल नॉर्मल तरीके से एक सीधा और एक उल्टा बनाएंगे। ये हमारा स्टिच है, इसे उतारिए या उल्टा बनाइए। अब ये फंदा सीधी साइड से हमने सीधा बुना तो इसको हम ऐसे उल्टा बुन लेंगे, धागा पीछे, ये एक फंदा ऐसे नॉर्मल सीधा, फिर एक उल्टा और फिर एक सीधा। ऐसे करते हुए हम इसकी पूरी सिलाई कंप्लीट करेंगे। बस इन्हीं दो दो सिलाइयों को ही बार बार दोहराते जाना है और हमें इस कैप की जो लेंथ है वो बॉर्डर से ऊपर सात इंच तक बनानी है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, जैसे मैंने आपको ये दो सिलाइयाँ बनाकर दिखाई हैं, अब इन्हीं दो दो सिलाइयों को आप बार बार दोहराते जाइए और इस कैप की हमें घटाई करने तक की लेंथ पूरी करनी है। तो ये देखिए साढ़े तीन इंच का हमने ये बॉर्डर बनाया है और लगभग सात इंच हम इसको ऊपर बुनेंगे, यानी जो हमारी इस कैप की यहाँ से लेकर ऊपर तक की जो टोटल लेंथ बनेगी वो हम साढ़े दस इंच बुनेंगे। या तो आप बॉर्डर से लेकर ऊपर तक साढ़े दस इंच बना लीजिए, या बॉर्डर जहाँ से हमने ये वाला बुनने के बाद ये डिजाइन बुनना शुरू किया है इससे ऊपर आप सात इंच बना लीजिए। तो मैं इसकी लेंथ कंप्लीट कर लेती हूँ, फिर मैं आपको इसकी घटाई करना बताऊंगी कि इसमें हमें इसकी जो है ऊपर से घटाई करके कैप की गोलाई कैसे बनानी है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, बॉर्डर से ऊपर इसे मैंने पूरा सात इंच तक बना के तैयार कर लिया है। तो आप भी इसी तरह से बॉर्डर से ऊपर इसकी लेंथ सात इंच तक बना के तैयार कर लीजिए। अब इसमें हम ऊपर घटाई करेंगे जिससे इस कैप की राउंड शेप आएगी। तो इस डिज़ाइन में ध्यान से देखिएगा हम कैसे इसकी घटाई करेंगे ताकि हमारा डिज़ाइन भी एडजस्ट होता चला जाए और इसकी घटाई भी कंप्लीट हो जाए। तो पहला फंदा इसका स्टिच है, इसे उतारिए या उल्टा बनाइए, ये आपकी अपनी मर्जी है। अब देखिए ये सीधी साइड वाला हिस्सा है और ये इसका उल्टी साइड वाला हिस्सा है। तो जैसे हम डिजाइन को बना रहे हैं, जो हमारा सिलाई के ऊपर फंदा उसे हम छोड़ देंगे, इसके नीचे वाले होल में सिलाई डालेंगे और यहाँ इस फंदे को सीधा बुनेंगे।
अब हम धागे को अपनी तरफ करेंगे। देखिए ये उल्टा फंदा है और ये सीधा फंदा है, इन दोनों का हम यहाँ एक फंदा उल्टा बुन देंगे। अब हम धागे को पीछे करेंगे। देखिए ये उल्टा और ये सीधा, इन दोनों को ऐसे टाइट हो तो हल्का सा आप लूज कीजिएगा। फिर आगे की साइड से सिलाई डाल के इन दो का एक फंदा बना दीजिए। तो ये देखिए यहाँ पर हमारे दो फंदे कम हो गए हैं। पहले एक उल्टे और एक सीधे का दो का एक किया, फिर एक उल्टे और एक सीधे का दो का एक बनाया। अब हम नॉर्मल तरीके से इस डिजाइन के हिसाब से चार फंदे बनाएंगे। देखिए ये एक फंदा उल्टा है, धागा पीछे सीधे वाले फंदे को बुनेंगे तो नीचे वाले होल में सिलाई डालेंगे और इसे सीधा बुन देंगे। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा ये उल्टा बनाएंगे, फिर से धागे को पीछे करेंगे, ये जो सीधा फंदा है इसके नीचे वाले होल में सिलाई डालेंगे और इसे सीधा बना देंगे। यानी दो बार दो का एक करने के बाद हमने चार फंदे बनाए। इसी को हम बार बार रिपीट करते जाएंगे। देखिए ये एक उल्टा और एक सीधा, इन दोनों फंदे का यहाँ एक फंदा उल्टा बना देंगे। धागे को पीछे करेंगे, ये उल्टा और ये सीधा, आगे से सिलाई डाल के इन दो का एक फंदा बनाएंगे। फिर धागा अपनी तरफ लेकर आएंगे। देखिए चार फंदे बनाएंगे, एक उल्टा, धागा पीछे, सीधे वाले को नीचे वाले होल में से सीधा बुनेंगे, फिर धागा अपनी तरफ, एक उल्टा, जो ये सीधा फंदा है इसके नीचे वाले होल में सिलाई लेंगे और इसे सीधा बुन देंगे। तो चार फंदे का गैप आ गया। फिर से हम देखिए ये एक उल्टा फंदा और एक सीधा फंदा, इन दो का यहाँ एक फंदा उल्टा बनाएंगे। धागे को हम पीछे कर देंगे, ये एक उल्टा फंदा एक सीधा फंदा, दोनों फंदे में आगे से सिलाई डालेंगे और इसे सीधा बना देंगे। बस इसी को हम बार बार रिपीट करते जाएंगे। चार फंदे हम ऐसे ही बुनेंगे, एक उल्टा, धागा पीछे, ध्यान से देख लीजिए सीधे वाले फंदे को मैं कैसे बना रही हूँ। बस बहुत ही आसान है इसमें घटाई करना। तो ये देखिए हमने गैप के चार फंदे बुन लिए। फिर से हम एक उल्टा फंदा और एक सीधा, इन दोनों का एक उल्टा बुनेंगे। धागे को पीछे ले जाएंगे, ये उल्टा और ये सीधा, आगे से सिलाई डालेंगे और इन दोनों का एक फंदा सीधा बना देंगे। आप फिर चार फंदे बनाइए, फिर दो का एक, दो का एक, ऐसे करते हुए पूरी सिलाई को आप कंप्लीट कर दीजिए।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, पूरी सिलाई में मैंने फंदे घटा लिए हैं। यहाँ लास्ट में ये दो का एक किया है, ये दो का एक किया है और ये एस स्टिच आया है। तो पूरी सिलाई में हमारे 26 फंदे कम हो गए हैं। अब इसमें हम गैप की छः सिलाइयाँ बनाएँगे। सेम वही बनाना है। अब ये जैसे उल्टी साइड है, इस पे आपका वैसे ही आएगा जैसे पहले था, एक उल्टा एक सीधा एक उल्टा। और सीधी साइड पर वही करना है जैसे मैंने डिजाइन को पहले बुनना बताया हुआ है। उल्टे को उल्टा बनाना है, सीधे वाले को नीचे वाले होल में सिलाई डाल के बुनना है। तो ऐसे में अब मैं इसमें छः सिलाइयाँ कंप्लीट करूँगी और छः सिलाई बुनने के बाद फिर जो हमारी सातवीं सिलाई आएगी उस पर हम फंदे घटाएंगे। तो ये देखिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। तो इसमें मैं छः सिलाइयाँ बना लेती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, फंदे घटाने के बाद इसमें मैंने छः सिलाइयाँ तो बना ली हैं, लेकिन जो हम घटाई करेंगे वो सीधी साइड से ही करेंगे ताकि इस डिजाइन को बुनने में कोई दिक्कत ना आए। लेकिन छः सिलाई हमने जो एक बार फंदे घटाने के बाद बनाई हैं, उसके बाद सातवीं सिलाई तो हमारी उल्टी साइड पर आई है। तो हम क्या करेंगे, इस सातवीं सिलाई को भी बुनकर कंप्लीट कर देंगे और फिर सीधी साइड से हम फंदे इसमें घटाएंगे। तो ये जो डिजाइन है ये अच्छे से इसमें एडजस्ट होता चला जाएगा। तो ये देखिए, इस तरह से एक बार फंदे घटाने के बाद इसमें हमने सात सिलाइयाँ बुन ली हैं। तो अब ये इसकी आठवीं सिलाई है और ये सीधी साइड है। तो अब इसमें देखिए कैसे फंदे घटाएंगे। पहला फंदा इसका एस स्टिच है, इसे उतारिए या उल्टा बनाइए। तो देखिए एक धागा पीछे करेंगे, इस सीधे वाले को नीचे वाले होल में से बुन देंगे दो, फिर धागा अपनी तरफ, एक उल्टा, तीन, फिर धागा पीछे, फिर इस सीधे वाले फंदे को हम ऐसे बुन लेंगे। तो ये चार फंदे बुनने के बाद धागा अपनी तरफ करेंगे। देखिए ये एक उल्टा है और ये एक सीधा है। इन दो फंदों का एक फंदा बना देंगे, फिर धागा पीछे करेंगे, ये उल्टा और ये सीधा। इन दोनों में हम आगे से सिलाई डाल लेंगे और दो का एक फंदा बना देंगे। बस अब इसी को हम बार बार रिपीट करेंगे। चार फंदे बनाएंगे, फिर दो का एक, दो का एक करेंगे। एक बार फिर से देख लीजिए, एक उल्टा है, फिर धागा पीछे और ये एक सीधा है, फिर धागा अपनी तरफ, ये एक उल्टा है, फिर धागा पीछे और ये एक सीधा है। तो चार फंदे हमने बुन लिए। अब धागा अपनी तरफ करेंगे, देखिए ये एक उल्टा और एक सीधा, इन दोनों का एक उल्टा बना देंगे, धागे को पीछे, ये एक उल्टा और एक सीधा, इन दोनों में आगे से सिलाई डाल लेंगे और इन दो का एक फंदा सीधा बना देंगे। बस यही करते जाना है, चार बुनिए और दो बार दो का एक करते हुए इस सिलाई को कंप्लीट कर दीजिए।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने दो का एक किया, दो का एक किया, उसके बाद ये लास्ट में हमारे पांच फंदे बच गए हैं, इनको हम ऐसे ही बुन देंगे। इसके बाद फिर इसमें हम पांच सिलाइयाँ बुन लेंगे। तो देखिए एक, दो, तीन, चार और पांचवी उल्टी साइड पर आएगी। फिर छठी सिलाई सीधी साइड पर हम इसमें फिर से फंदे घटाएंगे। तो अब ये सिलाई कंप्लीट करके पांच सिलाइयाँ आप इसमें और बना दीजिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इसमें मैंने पांच सिलाइयाँ बना ली हैं और अब सीधी साइड पर इसमें हम फिर से फंदे घटाएंगे। तो देखिए कैसे करेंगे। पहला फंदा इसका एज स्टिच है, इसे उतारिए या उल्टा बनाइए। धागे को पीछे करेंगे, ये जो सीधा फंदा है इसे नीचे वाले होल में से ऐसे बुन लेंगे। अब धागे को अपनी तरफ करेंगे, ये एक उल्टा और एक सीधा, इन दो फंदों का यहाँ एक फंदा ऐसे बना देंगे। फिर धागा पीछे, ये एक उल्टा और एक सीधा, इन दो फंदे में आगे की साइड से सिलाई डाल लेंगे और दो फंदे का एक फंदा यहाँ बना देंगे। फिर हम चार फंदे ऐसे ही बुनेंगे, एक उल्टा है, धागा पीछे, ये एक सीधा है। तो ये देखिए सीधे वाले को नीचे वाले होल में से बुना, फिर एक उल्टा, फिर धागा पीछे और अभी सीधे वाले फंदे को बुन देंगे। तो ये देखिए ये दो फंदे बुनने के बाद दो का एक किया, दो का एक किया, फिर चार फंदे बनाए। बस ऐसे ही रिपीट करते जाएंगे, ये एक उल्टा और एक सीधा, इन दो का यहाँ एक फंदा बनाएंगे, फिर धागा पीछे, एक उल्टा और एक सीधा, आगे से सिलाई डाल लेंगे और दो का एक कर देंगे। चार फंदे बनाएंगे, फिर ऐसे ही फंदे घटाएंगे। तो इसी तरह से घटाते हुए इस सिलाई को हम कंप्लीट कर देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इसमें हमने फंदे घटा लिए हैं। लास्ट में हमारे पांच फंदे बचे थे, यहाँ पर दो का एक, दो का एक करने के बाद इनको हमने ऐसे ही बुन लिया। अब इसमें हम एक बार फिर से पांच सिलाइयाँ गैप की बुन देंगे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। फिर हम सीधी साइड से इसमें फंदे घटाएंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से मैंने इसमें पांच सिलाइयाँ बना ली हैं। एक बार फंदे घटाकर हमने सात सिलाइयाँ बनाई, फिर फंदे घटाकर हमने पांच सिलाइयाँ बनाई, फिर फंदे घटाकर अब हमने ये पांच सिलाइयाँ और बना ली हैं। अब देखिए इसमें हम कैसे फंदे घटाएंगे। पहले फंदे को उतारिए या उल्टा बनाइए, स्टिच है। उसके बाद हमारा ये जो सीधा फंदा है इसको हम ऐसे बुन लेंगे। धागा अपनी तरफ करेंगे, एक उल्टा और एक सीधा, इन दो का एक करेंगे, फिर धागा पीछे, एक उल्टा और एक सीधा, आगे से सिलाई डाल के इन दो का यहाँ एक फंदा बना देंगे। अब इसमें गैप के हम दो ही फंदे बनाएंगे। देखिए एक उल्टा, धागा पीछे और ये हमारा एक फंदा सीधा।
फिर हम दो बार फंदे घटाएँगे, एक उल्टा और एक सीधा। इन दो का एक करेंगे, धागे को पीछे लेकर जाएँगे, ये उल्टा और ये सीधा। इन दोनों में आगे से सिलाई डाल लेंगे और दो का यहाँ एक फंदा बना देंगे। फिर हम दो फंदे गैप के रखेंगे। देखिए, एक उल्टा धागा पीछे और ये सीधे वाला। फिर से हम दो बार देखिए दो का एक करेंगे, ये एक उल्टा है और एक सीधा है। इन दोनों का एक फंदा उल्टा बुनेंगे, धागा पीछे, ये उल्टा और ये सीधा। आगे से दोनों में सिलाई डाल लेंगे और दो का एक फंदा बना देंगे। ऐसे करते हुए हम पूरी सिलाई को कंप्लीट करेंगे। तो ये देखिए, इस तरह से घटाते हुए हमने सिलाई को बना लिया है। अब इसमें हम गैप की सिर्फ तीन सिलाइयाँ बनाएँगे, एक, दो और ये तीन। तो मैं इनको बुन लेती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इसमें मैंने ये तीन सिलाइयाँ अब बना ली हैं। अब हम इसमें फिर से फंदे घटाएंगे। तो देखिए ये स्टिच है, इसे उतारिए या उल्टा बनाइए। धागे को पीछे करेंगे, इस फंदे को हम ऐसे पलट देंगे और बैक साइड से दो का एक फंदा यहाँ बना देंगे। फिर धागा अपनी तरफ और यहाँ दो का एक फंदा उल्टा बनाएंगे, धागा पीछे, इस फंदे को लेंगे और पलट देंगे। ये सीधा है और ये उल्टा है। बैक साइड से हम दो फंदे का यहाँ एक फंदा बनाएंगे। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, ये सीधा और ये उल्टा, इन दो का एक करेंगे। ऐसे करते हुए अब हम पूरी सिलाई को बुनेंगे। ये देखिए हमने सभी फंदों को दो का एक, दो का एक कर दिया है, लेकिन हमारे फंदे वही आए हैं, एक उल्टा और एक सीधा। तो अब देखिए ये दो, चार, छः, आठ, दस, बारह, चौदह और ये सोलह फंदे हमारे पास बचे हुए हैं। एक बार इनको उल्टी साइड से हम बुन देंगे, वही एक उल्टा और एक सीधा करते हुए। फिर हम एक लंबा सा धागा इसमें से कट कर लेंगे और सुई में धागे को डाल लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने सुई में धागा डाल लिया है। अब ये जो सोलह फंदे हैं इनको हम इस सुई धागे पर ऐसे करके उतार लेंगे। एक एक करके आपने उतारते जाना है और ये सारे फंदे हम इस तरह से इस सुई पे ले लेंगे। तो ये देखिए सारे फंदों को मैंने सुई पर ले लिया है और इनको अब हम यहाँ पर टाइट कर देंगे। जितना टाइट हो सके उतना आप यहाँ पर इसे टाइट कीजिए और फिर ये यहाँ से लूज ना हो इसके लिए एक दो बार सुई से यहाँ पर आप नोट लगा दीजिए ताकि ये बिल्कुल पक्का हो जाए यहाँ पर इसका जोड़। तो दो बार या तीन बार जितना हो सके अच्छे से इसको यहाँ पर ऐसे नोट लगा दीजिए।
तो ये देखिए, मैंने इसमें दो तीन नोट लगा दी हैं। अब हमें इस कैप की सिलाई करनी है। तो एक तो आप ये देख लीजिएगा, कहीं से भी हमारा डिज़ाइन जो है ख़राब नहीं हुआ है, बिल्कुल ऐसे ही फलियाँ इसकी चलती आई हैं और बहुत अच्छी इसकी शेप आ गई है। अब कैप की हमें सिलाई करनी है। तो देखिए, यहाँ से और यहाँ तक का हिस्सा, ये हमारी उल्टी साइड है। तो ऐसे सीधी तरफ, ऐसे सीधे से सीधा मिलाएंगे तो देखिए उल्टा हमारा बाहर आ गया है। तो इतना जो इसका पार्ट है कैप का, देखिए ये तो हम सिलाई करेंगे उल्टी साइड से, जो हमने कैप की उल्टी साइड रखनी है। अब ये देखिए, ये डिजाइनर फंदे हमने जो डाले इसकी किनारी सीधी है। तो इतने पार्ट को हम ये जो धागा है हमारा, इसे सुई में डाल लेंगे और इस साइड से हम इसकी सिलाई करेंगे। जिस साइड से हमारा ये कैप का सीधा पार्ट दिख रहा है, बॉर्डर को हम इस तरफ से सिलेंगे। तो इस वाले धागे से हम यहाँ तक की सिलाई करेंगे, फिर इसे सुई में डाल के कैप को सीधा करेंगे और फिर इसको इस वाली साइड से सील देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, सिलाई करने के बाद बहुत ही सुंदर सी इसकी लुक आई है और आप देख सकते हो यहाँ से हमने इसकी सिलाई की है, लेकिन सिलाई बिल्कुल भी नज़र नहीं आ रही है, क्योंकि जो हमारा एक एक फंदा एडजस्टिव था उसी में हमने सिलाई की है। तो ये देखिए बिल्कुल फली से फली इसकी मिल चुकी है। तो कैप हमारी बनके तैयार हो गई है, फुल साइज की ये gents Cap है। अब इसे एक रेडीमेड लुक देने के लिए इसमें हम यहाँ पर एक बड़ा सा पॉम पॉम लगाएंगे, जैसे कि जो बाजार से हम कैप लेकर आते हैं उस पर आती है। तो पॉम पॉम बनाने के लिए देखिए इस तरह से हम जितना बड़ा आपको पॉम पॉम बनाना हो उसी हिसाब से ऐसे करते हुए आप जितना मोटा चाहिए उसी हिसाब से ऊन को लपेट लीजिए। तो ये देखिए इस तरह से मैंने ऊन को लपेट लिया है और ये जो इसकी लेंथ है लगभग हमने चार इंच बनाई। तो आप अपनी उंगलियों पर इसी तरह से लपेट लीजिए। और ये देखिए अब सुई में आप बड़ा चाहो तो बड़ा डाल लीजिए, छोटा डालोगे तो आपको दोबारा से धागा डालना पड़ेगा। मेरा ये पहले से ही इतना था, मैंने इतना ही ले लिया है। इस तरह से देखिए यहाँ पर मैंने दोनों धागे की नोट लगा दी है ताकि हम इसको ऐसे करके और इसके बीच में से इस धागे के ऐसे लेकर और ये जो हमने इस तरह से ऊन ली है इसको हम ऐसे बांध सकें। तो इसको जितना हो सके इतना टाइट कर दीजिए और दो से तीन बार ऐसी तरह से इसको आपने लपेटना है और इसको खींच देना है ताकि ये यहाँ पर बिल्कुल टाइट हो जाए। तो जितना आप इसको टाइट करेंगी ये पॉम पॉम यहाँ से उतना ही अच्छा बनेगा। तो दो बार हो चुका है, एक बार और कर देती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसमें तीन बार तो नोट लगा दी है। अब हम क्या करेंगे, सुई में जो धागा है ऐसे करके इसमें से एक बार ऐसे वाली नोट लगाएंगे ताकि जो हमने ये तीन गांठें लगाई हैं ये इसमें लूज ना हो, नहीं तो ये पॉम पॉम भी ढीला हो जाएगा। अब हम एक कैंची लेंगे और इसके ये जो हिस्से हैं, पहले हम इनको कट करेंगे ताकि हमारा जो पॉम पॉम है वो बहुत ही अच्छा बने। तो ऐसे बीच में इसमें कट लगाइए। तो ये देखिए, कट लगाने के बाद आप इसको ऐसे कीजिए और फिर इसको आप बिल्कुल ऐसे कर लीजिए ताकि ये बिल्कुल फूला फूला बन जाए। और फिर इसमें आप इस तरीके से पकड़िए और इसे ऊपर से आप ऐसे करके कट करते जाइएगा और ज़्यादा बड़ा नहीं रखना है, छोटा रखना है। तो इसी तरीके से इसमें हम कट लगाएंगे और बिल्कुल छोटे साइज का और सुंदर सा हमारा पॉम पॉम जो है बनके तैयार हो जाएगा। तो इसी तरह से हमने इसकी जो है कटाई करते जाना है और इसका हम सुंदर सा एक शेप दे देते हैं। इसको आप पहले ऐसे कर कर के देख लीजिए ताकि आपको ये पता चलता रहेगा कि कौन से इसके धागे जो है ज़्यादा बड़े हैं, किसको हमने कितना काटना है, ताकि सारे धागे एक जैसे दिखें। ऐसे करके और फिर हम इसमें ऐसे कट लगाएंगे। चारों तरफ से थोड़ा थोड़ा करके आप इस पर कट करते जाइए। एकदम से ज़्यादा कैंची नहीं चलानी है, नहीं तो पोम पोम की बिल्कुल ही शेप ख़राब हो जाएगी। फिर से आप इसको ऐसे करके देखिए, आपको पता चलता रहेगा कि हमने कौन से धागे को कितना कट करना है। बिल्कुल जब सारे धागे आपके एक जैसे हो जाएं तब इसको हम कैप पर लगाएंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही सुंदर सा हमारा बिल्कुल राउंड में पोम पोम बन के तैयार हो गया है। ना बड़ा है और ना ही छोटा है। तो इस तरह से अगर आपके पास बड़े वाला धागा होगा तो इसी से अटैच हो जाएगा, नहीं तो हमें फिर दूसरा ज्वाइंट करना पड़ेगा। अब ये देखिए, ये जो इसका बीच का पार्ट है, यहाँ से सुई को आप ऐसे डाल दीजिएगा और इसको नीचे की तरफ ऐसे ले जाइएगा और अब इसे हम यहाँ पर बिल्कुल पक्का कर देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, पॉम पॉम लगने के बाद इस कैप की जो लुक है वो बहुत ही सुंदर आई है, एकदम बाजार जैसी इसकी लुक आ गई है। बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही प्यारी सी gents Cap बनके तैयार हो गई है। फुल साइज की ये कैप है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये कैप पसंद आई हो, मेरा बताने का तरीका पसंद आया हो, तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स ग्रुप में इसे शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाले सारे वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकें और आप मेरे चैनल के सारे वीडियो सबसे पहले देख सकें।